तो दोस्तों, क्या आप भी अपनी वीडियोस को Whatsapp पर शेयर करते हो? क्या आप भी अपनी हर एक वीडियो को अपलोड करने के बाद उसको अपने Whatsapp ग्रुप में या फिर आपने कोई ब्रॉडकास्ट लिस्ट बनाई हुई है आप उसमें जाकर उसे शेयर करते हो, जिससे कि वो आपके सारे फ्रेंड्स में या फिर आपके सारे कॉन्टैक्ट्स में वो वीडियो शेयर हो जाती है? तो गाइस, आप एक ना ये वाली बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। तो किस तरीके से ये गलती है और कैसे इस गलती से बचना है और कौन से इसके नुकसान है और कैसे इसको फायदे में बदलना है, ये मैं सारी बात आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और स्वागत है आप सबका नॉलेज एंटरटेनर्स में। तो दोस्तों, जैसे आपने थंबनेल में देख ही लिया है कि मैं आज आपको यही कह रहा हूं कि Whatsapp पर अपनी वीडियोस को शेयर मत कीजिए। तो गाइस, मैं क्यों कह रहा हूं, मैंने वहां पर यह लिखा हुआ है कि आपका चैनल बंद हो सकता है। गाइस, इस बात को मैं एंड में आपको पूरी डिटेल में बताऊंगा कि ऐसा कैसे हो सकता है। तो दोस्तों, आइए अब ज्यादा समय ना लेते हुए चलते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं कि यह कौन सा फंडा है जिसकी वजह से हमें अपनी वीडियोस को Whatsapp पर शेयर नहीं करना है, नहीं तो हमारे यूट्यूब पर अपनी ग्रोथ नहीं हो पाएगी। तो दोस्तों, आइए चलते हैं इस वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, आइए सबसे पहले बात करते हैं कि Whatsapp Par Videos Share करने से होता क्या है। तो दोस्तों, मान लीजिए कि आपने अपना एक नया YouTube channel बनाया है और अगर आपने एक YouTube channel बनाया है तो आप ये जरूर चाहोगे कि आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं, आपके जितने भी रिलेटिव्स हैं, उन सबको पता चले कि आपने एक, एक नया YouTube channel open कर लिया है। तो गाइस, उस टाइम पर मैं आपको कहता हूँ आप सही कर रहे हो। अगर आपकी फर्स्ट वीडियो है, आपने उसको अपने Whatsapp पर जाकर शेयर किया, उससे क्या हुआ, आपके सभी फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को पता चल गया कि आपका यूट्यूब चैनल बना हुआ है। तो गाइस, सबसे पहला पॉइंट आपने यहां पर तो सही किया, आपने अपनी फर्स्ट वीडियो को सबके साथ शेयर कर दिया। तो गाइस, लेकिन ये किस तरीके से गलत है मैं, मैं आपको बताता हूं। तो गाइस, अब मान लीजिए कि आपने अपना जो यूट्यूब चैनल है आप उसको ना डेली वीडियोस अपलोड कर रहे हो। तो गाइस, अगर आपका चैनल मेरे जैसे, मान लीजिए कि आपका चैनल जो है वो टेक का चैनल है और आप क्या कर रहे हो, अगर आप अपनी किसी भी वीडियो को अपलोड कर रहे हो तो आप रेगुलरली क्या कर रहे हो, मान लीजिए आपने हफ्ते में तीन या चार वीडियोस का टारगेट ले लिया या फिर पांच वीडियोस का टारगेट ले लिया कि आपने इतनी वीडियोस को अपलोड करना ही करना है। तो गाइस, आप क्या करते हो, आपने हफ्ते में अगर पहली वीडियो अपलोड की, सेकंड वीडियो अपलोड की, थर्ड वीडियो अपलोड की और फिर आपने क्या किया, जिस भी वीडियो को आप अपलोड कर रहे हो आपने ग्रुप बनाया हुआ है या फिर ब्रॉडकास्ट लिस्ट बनाई हुई है, आप क्या कर रहे हो, उस वीडियो का लिंक उठाकर सभी को भेज रहे हो। तो गाइस, मैं आपको यह कहता हूं कि आप देखिए कि आप अगर अपनी वीडियो का लिंक भेज रहे हो तो आपको क्या लगता है कि आपके सभी रिलेटिव्स या फिर सभी फ्रेंड्स का इंटरेस्ट टेक में होगा? क्या उनको ये नॉलेज लेने के लिए कोई उनके अंदर ये इंटरेस्ट होगा कि वो जाने कि यूट्यूब पर ग्रो कैसे करना है, यूट्यूब पर व्यूज़ कैसे लाने हैं या फिर यूट्यूब के सब्सक्राइबर्स कैसे बढ़ाने हैं? तो गाइज, मैं आपको यही कह रहा हूं कि आप यहां पर मिस्टेक कर रहे हो, क्योंकि आप सही ऑडियंस को टारगेट नहीं कर रहे हो, बल्कि आप क्या कह रहे हो कि आप अपने दोस्तों में वैसे ही वीडियो को शेयर करी जा रहे हो, वैसे ही उसको अगर भेजी जा रहे हो, जिससे कि आपके वीडियोस पर रहने जो व्यूज़ नहीं आ रहे लेकिन आप उसे शेयर बहुत कर रहे हो। स्टार्टिंग में व्यूज़ आए थे नो डाउट, अगर आपने फर्स्ट वीडियो अपलोड की थी आपकी वीडियोस पर बहुत व्यूज़ आ गए क्योंकि आपका फर्स्ट टाइम था और सभी ने सोचा कि देखें तो सही ये कर क्या रहा है। तो लेकिन गाइस, उसके बाद अगर आप रेगुलरली अपनी वीडियोस को शेयर करी जा रहे हो, शेयर करी जा रहे हो, तो क्या होगा, आपके फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को ये बहुत नॉर्मल लगेगा। वो कहेंगे यार वीडियोस आती है ओके कोई बात नहीं, लेकिन वो उसे हो सकता है ओपन कर लें, लेकिन अगर ओपन भी कर लिया ना तो उस वीडियो को वो पूरा देखेंगे ही नहीं। हो सकता है थोड़ा सा पार्ट देखकर उसे बंद कर दें। तो गाइस इस चीज़ का आपको नुकसान हो रहा है, कैसे नुकसान हो रहा है वो मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको एक बात बताता हूँ, आप ना यहाँ पर देखिए। तो गाइस यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ दिखा रहा हूँ कि क्या होता है यूट्यूब पर ना हमारे जो है वो इंप्रेशंस दिखाए जाते हैं सभी लोगों को। तो गाइस क्या होते हैं इंप्रेशंस? इंप्रेशंस का मतलब यह है कि आपका थंबनेल यूट्यूब पर किन किन लोगों को दिखाया जा रहा है। तो गाइस उसके बाद आप यहाँ पर देखिए इंप्रेशंस से कितने व्यूज़ आ रहे हैं वो भी यहाँ पर बताए हुए हैं। तो गाइस क्या होता है कि मान लीजिए आपके वीडियोस के थाउजेंड इंप्रेशन दिखाए गए और उसमें से क्या हुआ, आपकी वीडियो के हंड्रेड व्यूज़ बने। तो गाइस आपका जो क्लिक थ्रू रेट होगा ना, मतलब कि जो आपके इंप्रेशन में से आपकी वीडियो पर क्लिक किए गए हैं वो आपका टेन परसेंट हो जाएगा। तो गाइस इससे क्या होता है कि जब आपकी वीडियो पर जितना ज़्यादा क्लिक थ्रू रेट होगा, आपकी वीडियो पर ऑडियंस रिटेंशन जितनी ज़्यादा होगी, तो गाइस उतनी ही ज़्यादा आपकी वीडियो को प्रमोट करेगा यूट्यूब। लेकिन गाइस अब मैं आपको बताता हूं कि अगर आप व्हाट्सएप पर अपनी वीडियो को रेगुलरली शेयर कर रहे हो तो उससे क्या नुकसान होता है। मान लीजिए आपने अपनी वीडियो को शेयर कर दिया, आपकी वीडियो मैंने पहले भी बताया किसी ने ओपन की, थोड़ी सी देखी, बंद कर दी, और अगले ने भी ऐसा ही किया, और कईयों ने तो ऐसा किया कि उसको देखा ही नहीं। तो गाइस और एक बार मैं आपको और बताता हूं कि कईयों से आपने ना फोर्सली अपने चैनल को सब्सक्राइब कराया होगा। स्टार्टिंग में सभी ऐसा करते ही हैं, तो नॉर्मली क्या करते हैं, जितने आपके फ्रेंड्स होते हैं उनका इंटरेस्ट नहीं होता आपके चैनल में, लेकिन आप क्या करते हो, फोन को पकड़ते हो और वहां से क्या करते हो, सब्सक्राइब करवा देते हो। तो गाइस मैं आपको बता दूं इस चीज़ का आपको नुकसान हो रहा है, फायदा नहीं हो रहा है। हो सकता है काउंटिंग में आपके आए कि आपका एक सब्सक्राइबर बढ़ गया, लेकिन गाइस इसका नुकसान क्या हो रहा है कि आपके जो सब्सक्राइब किए हुए हैं, जिनके आपने नोटिफिकेशन बेल्स को ऑन किया हुआ है, वही आपकी वीडियोस को देख ही नहीं रहे हैं। तो यूट्यूब को क्या लगेगा कि आपके सब्सक्राइबर आपकी वीडियोस को वॉच नहीं कर रहे हैं, तो आपके कंटेंट में दम नहीं है, आपका कंटेंट वैल्यूएबल नहीं है। तो गाइस आपको क्या करना है, आपको ओरिजिनल सब्सक्राइबर्स चाहिए। मतलब कि मैं अगर सही लैंग्वेज में बताऊं तो आपको एक्टिवेट सब्सक्राइबर चाहिए, अनएक्टिवेट सब्सक्राइबर्स नहीं चाहिए। तो गाइस कौन से अनएक्टिवेट सब्सक्राइबर्स, जो आपने हो सकता है फोर्सली कराए, धक्के से कराए हुए हो, या हो सकता है ऐसे सब्सक्राइबर्स हो जो आपने वीडियो शेयर की, उन्होंने वैसे आपके चैनल को सब्सक्राइब कर लिया, लेकिन वो आपकी वीडियोस को देख नहीं रहे हैं। तो गाइस मैं आपको यही कहता हूं, आपको अपनी वीडियोस को शेयर क्यों नहीं करना है, क्योंकि इससे क्या होगा, आपकी वीडियो का इंप्रेशन तो जा रहा है, आपकी वीडियो शेयर तो की जा रही है, लेकिन उसे ओपन करने के बाद, थोड़ा सा देखने के बाद उसे बंद किया जा रहा है, जिससे कि यूट्यूब को क्या लगता है कि आपकी वीडियो में दम नहीं है, आपकी वीडियो ज़्यादा अच्छी नहीं है। तो आपको यूट्यूब क्या करेगा, ज़्यादा प्रमोट नहीं करेगा। तो गाइस मैं आपको यह बताता हूँ, आपको मैं बिल्कुल ही यह नहीं कह रहा कि आपको अपनी वीडियो को कहीं पर शेयर करना ही नहीं है, चाहे वो फेसबुक हो, व्हाट्सएप हो, इंस्टा हो, आपको अपनी वीडियो को शेयर करना ही नहीं है। मैं आपको यह नहीं कह रहा, मैं आपको यह कहने जा रहा हूं गाइस, ध्यान से सुनिएगा इस बात को। मैं आपको यह कहता हूं कि आपको अपनी सही ऑडियंस को टारगेट करना है, आपको हर किसी को टारगेट नहीं करना है। मान लीजिए कि आपने ऐसे कोई चीज़ की दुकान खोली है और उसको जो आपको नीड है, मतलब कि जो आपका कस्टमर है, आपको पता है कि अगर आपने कोई लोन की, मान लीजिए आपने कोई लोन की बैंक खोली हुई है और आपको उसी कस्टमर को टारगेट करना है जिसको आपको लगता है कि सच में इसको लोन लेने की ज़रूरत है। तो गाइस आपको यहाँ पर भी क्या करना है, आपको उसी ऑडियंस को टारगेट करना है आपको जिसको लगेगा कि जिसका थोड़ा सा भी इंटरेस्ट है आपकी वीडियो को देखने में, मतलब कि जो थोड़ा सा भी इंटरेस्ट रखता है किसी टेक में या फिर किसी यूट्यूब की ग्रो करने में, या फिर अगर आपके साथ कोई ऐसा आपका फ्रेंड है जो कि यूट्यूबर है, हाँ गाइज आप Whatsapp पर भी उसे शेयर कीजिए, फेसबुक पर भी शेयर कीजिए, इंस्टा पर भी शेयर कीजिए। मतलब कि आपको क्या करना है, आपको ये देखना है कि सही ऑडियंस को आप टारगेट कर रहे हो या फिर नहीं कर रहे हो। तो गाइज आपको क्या करना है, आपको अपनी वीडियोस को वहां पर शेयर नहीं करना है जहां पर आपकी ऑडियंस आपको लगता है कि वैसे ही वीडियो देखकर बंद कर दी जाएगी। गाइस इससे मैं कहता हूं हो सकता है ऐसे 200 या 300 लोग आपकी जो फ्रेंड लिस्ट में हो, लेकिन गाइस हो सकता है आपकी फ्रेंड लिस्ट में ऐसे 10 लोग ही हों जिनको आपके टॉपिक में इंटरेस्ट हो। तो गाइस अगर आप उन सबको ना कर कर उन 10 लोगों को अपनी वीडियो में शेयर कर दोगे तो गाइस क्या होगा, आपकी वीडियो वो पूरी पूरी वॉच कर लेंगे और YouTube को क्या पता चलेगा कि आपकी वीडियो, आपका कंटेंट अच्छा है, इसीलिए आपकी शेयर की हुई वीडियो को सभी देख रहे हैं। तो गाइस इस तरीके से अगर आप लगातार अपनी वीडियो को डाल रहे हो, ऐसे शेयर करते जा रहे हो, शेयर करते जा रहे हो, शेयर करते जा रहे हो, तो उससे क्या होता है, आपकी वीडियो का है ना जो वो CTR है या फिर आपकी वीडियो की जो ऑडियंस रिटेंशन है वो कम होती है। तो गाइस इस तरीके से अगर आप ऐसे करते जाओगे करते जाओगे तो वहां पर क्या होगा, आप एक दिन परेशान हो जाओगे कि यार क्या हुआ, मैंने इतनी वीडियो अपनी ज़्यादा शेयर्स भी की, इतनी ज़्यादा वीडियोस बना दी, लेकिन मेरा चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ, या फिर अगर मोनेटाइज भी हो गया तो व्यूज़ ही नहीं आ रहे हैं, मैं क्या करूं और मुझे समझ नहीं आ रहा। आप इस तरीके से परेशान हो जाओगे और एक दिन क्या होगा, आप अपने चैनल को बंद करने के बारे में, क्विट करने के बारे में सोच लोगे। तो गाइस इसीलिए मैंने थंबनेल में लिखा था कि चैनल बंद हो जाएगा। तो गाइस बंद क्यों होगा, क्योंकि आप गलत जगह पर मेहनत कर रहे हो, आप अपनी गलत ऑडियंस को टारगेट कर कर बैठे हुए हो। तो गाइस आपको क्या करना है, वैसे ही आज से ना अपनी वीडियो को शेयर नहीं करते रहना है, अपने रिलेटिव्स में या फ्रेंड्स में वैसे ही शेयर नहीं करना है जिनका आपकी वीडियो में इंटरेस्ट ना हो। आपको सिर्फ उन्हीं ऑडियंस को टारगेट करना है, उन्हीं लोगों को टारगेट करना है जिनका आपकी वीडियो में इंटरेस्ट होगा। तो गाइज मैं आपको कहता हूं 100% आपको ग्रोथ मिलेगी। और गाइज अगर आप इन सारी चीज़ों को समझना चाहते हो ना कि कौन से होते हैं एनालिटिक्स, ऐसी और कई बातें आप समझना चाहते हो, तो गाइज सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को हिट कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियोस इस चैनल पर डालता रहता हूं। और एनालिटिक्स की बात करें गाइज, मैं इस पर ना कंटेंट तैयार कर रहा हूं, क्योंकि मैं हमेशा यह रखता हूं कि मैं जो अपने सब्सक्राइबर्स को दूं वो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल हो। तो गाइज जल्दी मैं इस चीज़ पर भी एक वीडियो लेकर आऊँगा कि किस तरीके से अगर हम अपने चैनल के एनालिटिक्स को देखें जो कि हमें ज़्यादा हेल्प करे अपने चैनल को ग्रो करने में। तो गाइस आज का ये पॉइंट तो बहुत बेसिक था, लेकिन मैं समझता हूँ ये एक बहुत बड़ा पॉइंट था, क्योंकि गाइस मैं भी पहले ऐसा किया करता था, मैं अपनी वीडियोस को शेयर करता था, लेकिन जब से मुझे ये पता चला, जब से मैंने इस चीज़ को एनालाइज किया, तो गाइस मैं अब उन्हीं को शेयर करता हूं जो मेरी टारगेट ऑडियंस है।
तो गाइस आपको भी इसी तरह से अपनी वीडियोस के साथ करना है, इसी तरह वीडियोस बनानी है और वीडियोस बनाइए, सही जगह पर शेयर कीजिए, आपको ग्रोथ भी मिलेगी। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो और मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। और गाइस अगर आपके दोस्त हैं जो यूट्यूबर हैं ना, उनको भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिए क्योंकि उनके लिए भी ऐसी हेल्प हो जाएगी। और हाँ दोस्तों, कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी है और अगर आपकी कोई और क्वेरी भी है तो ज़रूर कमेंट कीजिए, आपकी वो क्वेरी मैं पूरी कोशिश करूंगा कि उसे सॉल्व करूं। तो दोस्तों जल्दी मिलेंगे ऐसी और कई नई वीडियोज़ के साथ, तो तब तक के लिए आप सभी को अलविदा दोस्तों।